टिकमगर जिले के बड़ा गाउं थाना अंतरगत आने वाले गाउं ककरवाहा में रहने वाले प्रेम नाराण योगी उम्र असी वर्ष को 6 अप्रेल 2021 को वैक्षिनेशन का प्रथम डोस लगा था इसके करिब एक माह बाद तब यत बिगणने से एक मही को बुजूर्ग प्रेम नाराण योगी का देहांत हो गया था इसके बाद हद तो तब हो गई जब देहांत के 6 माह बिज जाने के बाद मरतक प्रेम नाराण योगी को 21 नॉबर 2021 को वैक्सिनेशन का दूसरा डोस का आगजी दस्तावेजों में लग चुका है अब सवाल यह है कि क्या मध्य प्रदेश सरकार इसी दम पर वैक्सिनेशन के दूसरे डोस का 30 सौंबर तक लक्ष पूरा करने का दम भर रहा है टिकमगार से सुबत पाठक की रिपोर्ट मेरे पिताजी को परस्ट डोस यही की चेपरेल को लगा हुआ था उसके बाद एक मई को उनकी डेत हो चुकी थी पर इसके बाद जो है संभावता देखने में मिला है मेरे को कि जो है नमंबर माय में लगवाग एक नमंबर को मेरे पिताजी को दूसरा डोज लगा दिया गया है और यह मैं जो है प्रिसास से मांग करता हूं यह इतनी बड़ी लापरवाई कैसे हुई है कि वो आदमी यहां प्रिटीभी पर है नहीं है और उसकी जो है उसको आपने बड़ी लगा दिया है कि मेरे पिता जी क्यों बीयासी साल की थी और वो पूर्त सवस्थ थे कि अतना भारी पैसा हम लोगों के पास नहीं था कि अभी सुनने में आई यह कहां तक तक नहीं है पूर्टा जो है जो है जो है जो हुटे मेरे पिताजी कि एक में कुर्मित हो चुकी है और यह जो है घुड़ला परवाई है प्रसासन की तरफ से है अभाव फसके लिए हम इनके जो हिए जो हो जो है जो इसमें जो कर्म सारी या जो अदिकारी भी इसमें जो है लगे हुए है उनके सक्ट कार्वाय होने चाहिए बिल्टल मैंदा कि बड़ा गांत हना आंतरगा पे गां काकरवा है जहां पर अपरHH혈 मैं और बैक्सि Prison लगा हटी का इसके बाद मही माह में उसकी मौत हो गए और अभी 11 में नमंबर में उसको दूसरा डोज लग दिया है इसमें आपका क्या ना है मैं दिख्वा लेता हूँ ककरवा का बताए ना आपने उसका नाम क्या है प्रेम नारायन योगी है ना दिख्वाते हैं कि यह कैसे हुआ है क्योंकि अभी हम लोगों ने जैसे ड्यू लिस्ट दे रखी है लोगों को तो कॉल करने के बुला के उनको टीका करने के लिए वो रखा है तो उसमें से कैसे किस लेविल पे क्या हुआ वह हम जाच करके बताब हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें